हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल एनी exam में। गाइस, उम्मीद है आप सबकी प्रिपरेशन बहुत अच्छी चल रही होगी और हमारी वीडियो से आपको मदद भी मिल रही होगी अपनी प्रिपरेशन को और बूस्ट करने की। गाइस, आज की इस वीडियो में हम SSC MTS 2023 के लिए मैथ के एवरेज के क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करेंगे। न-, जितने भी क्वेश्चंस रहेंगे वो सारे के सारे एवरेज के रहेंगे, तो वीडियो को एंड तक आपने ज़रूर देखना है। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक करना है, शेयर करना है, और जो व्यूअर्स चैनल पे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको हमारे चैनल की नोटिफिकेशंस मिलती रहें। साथ ही दोस्तों, आप हमारे साथ INSTAGRAM PAGE पर भी जुड़ सकते हैं। अ, उस पेज का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अ, उस पेज पर फॉलो करके आप अपने वैदिक मैथ्स की जो बेहतरीन ट्रिक्स हैं उसको फ्री ऑफ कॉस्ट जान सकते हैं और अपनी कैलकुलेशन को और फास्ट कर सकते हैं। तो उस पेज पर हमारे साथ जुड़िएगा। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए शुरू करते हैं आज का हमारा पहला क्वेश्चन, जो कि एवरेज से है और सभी क्वेश्चन एवरेज से रहेंगे और ये वही क्वेश्चन है जो पेपर में बार-बार पूछे जाते हैं। तो वीडियो के अंत तक जरूर देखना है। तो फर्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास। फर्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर बोला गया है, कह रहा है कि, अ, आपके पास ये नंबर दिए गए हैं 10, 12, 15, एक्स एंड वाई के औसत का 400%, यानी कि इनके औसत का 400% जो है वो 60 के बराबर है। तो एक्स और वाई का औसत आपको बताना है क्या होगा। तो कह रहा है कि बारह, पंद्रह, अ, बारह, ब-, दस, बारह, पंद्रह एक्स और वाई के औसत का 400%, यानी कि आपको, आपको पता है कि जो औसत होती है यानी कि जो एवरेज होती है उसका फॉर्मूला क्या होता है, उसका फॉर्मूला होता है सम अपॉन में नंबर। उसका फॉर्मूला क्या होता है, सम अपॉन में नंबर होता है, ठीक है ना। तो अब आपको मैं एक चीज़ बताता हूँ, यहाँ पर मैं इसको बिल्कुल शॉर्टकट तरीके से आपको करवाता हूँ कैसे इस क्वेश्चन को करना है। तो आपको पता है कि जो 400% है इन सबकी औसत का वो किसके बराबर है, 60 के बराबर है। कह रहा है कि इन सबकी औसत का 400% 60 है, तो 400% 60 के बराबर हुआ, तो 1% किसके बराबर होगा, 1% बराबर होगा किसके, 60/400 के, ठीक है ना। हम क्या करते हैं, हम पूरे 100% की वैल्यू निकाल लेते हैं, देख लेते हैं कि 100% किसके बराबर होगा। तो 60/400 मल्टीप्लाई बाय कितना, 100 करेंगे तो ये आएगा कितना, अ, 60 पे एक पे जीरो से ये डबल जीरो कैंसिल होगी और ये कट जाएगा कितने पे, 15 पे। तो यानी कि इनकी औसत का जो 100% है वो किसके बराबर है, 15 के बराबर है। या फिर हम ऐसे भी बोल सकते हैं कि जो यानी कि 10 की प्लस 12 प्लस 15 plus x plus Y divided by कितनी संख्याएं हैं, ये 5 संख्याएं हैं, इनका जो औसत है वो कितना है, 15 है। इन सबका औसत कितना है, 15 है, क्योंकि इसकी 400% इसका 60 था तो 100% 15 होगा, तो इनका औसत कितना हो गया, 15 हो गया। ये इधर आके मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो 12 प्लस 15 प्लस 10 कितना होता है, 37 होता है, plus x plus Y is equal to कितना, 75 हो जाएगा, और एक्स प्लस वाई की वैल्यू आ जाएगी कितनी, 75 माइनस में कितना, 37 करेंगे तो ये आ जाएगा 38। आपको इन दोनों की औसत निकालनी है, तो औसत का फॉर्मूला क्या होता है, जोड़ का आधा कर देंगे, यानी कि 2 से भाग कर देंगे। नंबर 2 है तो इसको 2 से भाग कर देंगे, तो इनका जो औसत आ जाएगा एक्स और वाई का वो कितना आ जाएगा, 19 आ जाएगा। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट हो जाएगा। देख लेते हैं क्या ये हमारा आंसर सही है। तो जी हाँ दोस्तों, आंसर बिल्कुल सही है, 19 इसका क्या हो जाएगा, औसत हो जाएगा। उम्मीद है आपको ये क्वेश्चन समझ आया होगा और आपको ये, अ, क्वेश्चन आपने आसानी से कर लिया होगा, शॉर्ट ट्रिक भी आपको इसकी समझ आई होगी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, कहता है कि इक्यासी क्रमागत संख्याओं का औसत, क्रमागत का मतलब होता है लगातार, का औसत कितना है, साठ है। तो पहली और इक्यासीवीं संख्याओं में के मान में अंतर ज्ञात कीजिए, यानी कि पहली संख्या और सबसे आखिरी संख्या जो होगी इक्यासीवीं, उसमें अंतर आपको बताना है कि क्या होगा। और कह रहा है कि इक्यासी संख्याओं का जो औसत है वो कौन सा है, आपका साठ है। तो इसका भी मैं आपको शॉर्टकट करवाऊंगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये बार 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 पूछे जाने वाला क्वेश्चन है, ठीक है ना, पेपर में ये बार बार पूछे जाता है। तो इसको कैसे करना है, तो जब हम इक्यासी संख्याओं को लिखेंगे तो पहली पहली चालीस संख्याएं यहाँ आएगी, फिर इकतालीसवीं संख्या आएगी यानी कि फोर्टी फर्स्ट नंबर आएगा, फिर लास्ट की यानी कि आखिरी की, ठीक है ना, आखिरी की जो चालीस होंगी वो आएंगी, आखिरी की चालीस, तो टोटल कितनी हो जाएंगी, इक्यासी हो जाएंगी। और हमें ये पता होना चाहिए कि अगर लगातार संख्याएं होती हैं तो जो औसत होता है वो बिल्कुल बीच में आता है। तो औसत कहाँ पर आता है, बिल्कुल बीच में आता है। कब, जब हमारे पास लगातार संख्याएं होती हैं तो औसत बीच में आता है। तो इकतालीसवीं संख्या कौन सी होगी, इकतालीसवीं संख्या होगी साठ, क्योंकि यहाँ पर इनका औसत कितना है, साठ है। तो पहली चालीस संख्या यहाँ लिखी, फिर इकतालीसवीं संख्या साठ होगी, फिर आखिरी की चालीस। तो आखिरी की चालीस संख्याएं और लिखनी है, तो इकतालीस यानी कि साठ के बाद मेरे को चालीस नंबर और लिखने हैं। तो साठ के बाद मैं चालीसवीं नंबर अगर और लिखूंगा तो लास्ट का नंबर जो आएगा इसमें हम क्या करेंगे, चालीस और ऐड कर देंगे, तो लास्ट का नंबर कौन सा आएगा, सौ आएगा। लास्ट का नंबर कौन सा आएगा, सौ आएगा सबसे लास्ट का। और चालीस से पहले अगर साठ से पहले अगर मैं चालीस संख्याएं लिखूंगा तो इसमें क्या करूंगा, चालीस संख्याएं माइनस कर दूंगा, तो सबसे पहली संख्या कौन सी आएगी, बीस आएगी। सबसे पहली संख्या कौन सी आएगी, बीस आएगी, ठीक है ना। तो बीस के बाद चालीस नंबर, क्योंकि ये लगातार है, क्रमागत लिखा गया है यहाँ पर, लगातार संख्याएं हैं, ठीक है ना। जैसे मान लीजिए मैंने बोला तीन के बाद मेरे को ये, जैसे मैंने बोला कि पांच लगातार संख्याएं हैं, जैसे एक बार देख लीजिए कैसे इसको लिखा है हमने। मैंने बोला कि पांच लगातार संख्याएं, एक दो तीन चार पांच, इनका औसत मैंने बोल दिया कि इनका औसत है मेरे पास छः, इनका औसत कितना है, छः है। तो अगली का संख्या कौन सी होगी, सात होगी, उससे अगली कौन सी आ गया, यानी कि छः में मैंने दो जोड़ दिया तो आखिरी संख्या आठ आ गई। इसी तरीके से हम यहाँ पर करेंगे, यानी कि साठ में अगर हम चालीस जोड़ देंगे तो आखिरी संख्या आ जाएगी, और साठ में से चालीस पहली चालीस संख्या माइनस कर देंगे तो पहली संख्या आ जाएगी। कह रहा है कि पहली संख्या और आखिरी संख्या का अंतर हमें बता दीजिए, तो अस्सी में से अगर हम बीस घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, सौ में से अगर हम बीस घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, अस्सी आ जाएगा। ऑप्शन नंबर ए से करेक्ट हो जाएगा। तो पहली संख्या और आखिरी संख्या का जो आपका अंतर है वो कितना है, अस्सी है। तो देख लेते हैं क्या ये हमारा आंसर सही है। तो जी हाँ दोस्तों, आंसर बिल्कुल सही है और सिर्फ सैंतीस परसेंट लोगों ने इसका सही आंसर किया है। उम्मीद है आपको ये क्वेश्चन समझ आया होगा, अच्छा लगा होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं क्या है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास कह रहा है कि पांच छात्रों के गणित में अंकों का औसत पैंसठ पाया गया था। बाद में यह पाया गया कि एक छात्र की स्थिति में अंक सैंतीस को गलती से तिहत्तर पढ़ लिया गया था, तो सही औसत ज्ञात कीजिए। कह रहा है कि पांच छात्र थे जिनका औसत कितना था, पैंसठ था, लेकिन बाद में यह देखा गया कि एक अंक जो सैंतीस था उसे गलती से तिहत्तर पढ़ लिया गया, तो सही औसत आपको बतानी है क्या होगी। तो हमें पता है कि जो एवरेज होता है, यानी कि या फिर मैं कहूँ आपके पास आ, अपना अगर मैं बोलूँ कि जो सम होता है यानी कि जो जोड़ होता है वो किसके बराबर होता है, एवरेज इंटू में नंबर के बराबर होता है। यानी कि औसत को अगर मैं नंबर से गुणा करूंगा तो क्या आता है मेरे पास, जोड़ आता है, सम आता है। तो कह रहा है कि पांच छात्र हैं, नंबर कितने हैं पांच, इनका औसत कितना है पैंसठ है, तो इनका जो जोड़ आ जाएगा वो आ जाएगा तीन सौ पच्चीस। इनका जोड़ कितना आ जाएगा तीन सौ पच्चीस। लेकिन देखा गया कि सैंतीस को गलती से तिहत्तर पढ़ लिया गया, जो तिहत्तर पढ़ना था, सैंतीस पढ़ना था, लेकिन गलती से तिहत्तर पढ़ लिया गया, तो गलती को हटा दिया जाएगा और जो सही नंबर है उसे हम जोड़ देंगे, ठीक है ना। तो हम क्या करेंगे, तीन सौ पच्चीस में से तीन सौ पच्चीस में से जो गलती है उसे हटा देंगे। गलती कितनी है तिहत्तर है, इसे हटा देंगे और जो सही अंक है उसे हम जोड़ देंगे, यानी कि सैंतीस हमारे पास क्या करेगा और जुड़ जाएगा। तो इसको जब हम सॉल्व करेंगे तीन सौ पच्चीस में से तिहत्तर और सैंतीस को हटाएंगे तो आपके पास कितना बचेगा, ये आपके पास बच जाएगा टू एटी नाइन। कितना बचेगा टू एटी नाइन यहाँ पर बच जाएगा, ठीक है ना। टू एटी नाइन आपके पास बच जाएगा, लेकिन एक संख्या गई है, एक वापस आई है, तो अभी भी संख्याएं कितनी होगी पांच ही होंगी। तो हमें क्या निकालना है, इनका औसत निकालना है। तो एवरेज का फॉर्मूला लगाएंगे। एवरेज का फॉर्मूला होता है हमारे पास क्या, जोड़ अपॉन में संख्याएं। तो जोड़ कितना है टू एटी नाइन है और संख्याएं कितनी है पाँच। कटिंग करेंगे इसकी, तो इसकी टू एटी नाइन को पाँच से भाग करेंगे तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा फिफ्टी सेवन पॉइंट एट आ जाएगा। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट हो जाएगा। तो एवरेज इंटू में नंबर होता है जोड़ के बराबर, एवरेज पैंसठ है, संख्याएं पाँच है, तीन सौ पच्चीस, गलती को हमने हटा दिया, तिहत्तर हमने हटा दिया, जो सही नंबर था उसे हम वापस लेके आ गए, तो जोड़ कितना बना भाई टू एटी नाइन, कितनी संख्याओं का पाँच का, तो औसत कितना आ जाएगा फिफ्टी सेवन पॉइंट एट आ जाएगा। देख लेते हैं क्या हमारा आंसर सही है। जी हाँ दोस्तों, आंसर बिल्कुल सही है, तो फिफ्टी सेवन पॉइंट एट इसका आंसर हो जाएगा। और ये वही क्वेश्चन है जो पेपर में बार बार पूछे जाते हैं और इस बार भी इसी तरह के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, तो वीडियो के एंड तक आपने जरूर देखना है, ठीक है ना। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं क्या कह रहा है कि साठ से अस्सी के बीच के सभी अभाज्य संख्याएं का औसत बताना है कितना होगा। तो साठ से लेके अस्सी तक जितनी भी अभाज्य संख्याएं आती हैं उनका औसत बताना है। तो साठ के बाद जो पहली अभाज्य संख्या आती है वो कितनी आती, कौन सी आती है इकसठ। अगली कौन सी आती है इकसठ के बाद सतासठ आती है, इससे अगली आती है इकहत्तर, इससे अगली कौन सी आती है तिहत्तर आती है, और इसकी अगली कौन सी आती है सेवेंटी नाइन आती है। तो ये साठ से लेके अस्सी तक के बीच में सभी अभाज्य संख्याएं, कितनी संख्याएं ये पांच, तो डिवाइड बाई क्या कर देंगे पांच कर देंगे। इन सब का जोड़ करेंगे, इकसठ प्लस सतासठ प्लस इकहत्तर प्लस तिहत्तर प्लस सेवेंटी नाइन, इनका जोड़ करेंगे तो आपके पास आएगा तीन सौ इक्यावन। तीन सौ इक्यावन को पाँच से भाग करेंगे और कटिंग करेंगे तो आपके पास आ जाएगा सत्तर पॉइंट दो। तो ये आ जाएगा इनका औसत, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बार बार पूछे जाने वाला क्वेश्चन है। तो देख लेते हैं क्या हमारा ये आंसर सही है। तो जी हाँ दोस्तों, आंसर बिल्कुल सही है, सत्तर पॉइंट दो क्या हो जाएगा इसका औसत हो जाएगा, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं क्या है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में कहता है कि एक कक्षा के पच्चीस छात्रों की औसत आयु कितनी है सोलह है। यदि कक्षा शिक्षक की आयु को सम्मिलित किया जाए, यदि कक्षा में शिक्षक की आयु को सम्मिलित कर दिया जाए तो औसत जो है एक से बढ़ जाएगी। तो हमें बताना है कि जो टीचर है उसकी आयु कितनी है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बार बार पूछे जाने वाला क्वेश्चन है। इसका सीधा मैं आपको शॉर्टकट कराऊंगा कैसे इसको करना है आपने, बिल्कुल सीधा शॉर्टकट बताता हूं मैं इसका। तो आपको बताना है कि टीचर की एज बतानी है। तो टीचर की एज आप कैसे निकालेंगे, तो आपको पता है कि टीचर के आने से एक की एक की औसत जो है वो बढ़ रही है। टीचर के आने से औसत में क्या हो रही है, वृद्धि हो रही है। कितने की वृद्धि हो रही है, एक की वृद्धि हो रही है, ठीक है ना। तो टीचर जो है, टीचर की औसत आयु कम से कम सोलह तो रही होगी, क्योंकि पूरी क्लास की औसत कितनी है सोलह है, पूरी क्लास की औसत कितनी है सोलह है, ठीक है ना। तो टीचर की जो एज है कम से कम 16 तो रही होगी और इसके आने से औसत बढ़ रही है, बढ़ रही है तो हमने प्लस लगा दिया। कितनी बढ़ रही है, एक बढ़ रही है। और कितने छात्रों पे, 25 और एक टीचर को मिला के 26 हो गए, तो कितने पे बढ़ रही है, 26 पे बढ़ रही है। तो हम क्या करेंगे, 16 प्लस 26 को ऐड कर देंगे, कितना आ जाएगा, ये 42 आ जाएगा। तो टीचर की जो एज थी वो 42 आ जाएगी। हमने सीधा इसका शॉर्टकट आपको बता दिया है। शॉर्टकट कैसे करना है, टीचर की एज 16 यानी कि पूरी क्लास की जो औसत थी वो तो रही होगी, उसके आने से औसत बढ़ गई तो 16 प्लस कितनी बढ़ी है, एक बढ़ी है, कितने पे बढ़ी है, कितने छात्र हैं, पहले 25 छात्र थे और एक टीचर को मिला के 26 बंदे हो गए, 26 उस पर बढ़ी है तो 26 और ऐड हो जाएगा, एक गुणा में 26 और ऐड हो जाएगा, कितना हो जाएगा, 42। तो ये हमने शॉर्टकट बता दिया, इसका आंसर कितना आ जाएगा, 42 आ जाएगा। देख लेते हैं क्या ये आंसर हमारा सही है। तो जी हाँ दोस्तों, आंसर बिल्कुल सही है, 42 वर्ष जो है वो टीचर की क्या हो जाएगी, एज हो जाएगी। तो इस तरह से इस क्वेश्चन को आप कर सकते हैं और हम इसी तरह से आपको शॉर्टकट क्वेश्चंस आगे बताते रहेंगे। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लग रही होगी, क्वेश्चंस अच्छे लग रहे होंगे। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, शेयर कीजिएगा चैनल को, और जो व्यूवर्स नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए ताकि आपकी प्रैक्टिस हम और बूस्ट करवा सके। ठीक है, तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, कहता है कि बयालीस संख्याओं का औसत 102 है, गणना में यदि राहुल ने गलती से 28, 30, 50 के स्थान पर 40, 86, 24 को जोड़ दिया है तो सही औसत। फिर से वही क्वेश्चन आ गया है, बिल्कुल सेम जैसा भी हमने किया था। तो हमें पता है कि एवरेज का जो फॉर्मूला, औसत इंटू में नंबर का जो फॉर्मूला होता है वो किसके बराबर होता है, सम के बराबर होता है। एवरेज इंटू में नंबर बराबर किसके होता है, सम के। तो औसत कितना है हमारे पास, 102 है। कितनी संख्याओं का, बयालीस संख्याओं का। तो औसत अगर बयालीस संख्याओं का 102 है, ठीक है ना, एक सौ दो है, तो इनका जो जोड़ आ जाएगा, बयालीस को अगर हम 102 से गुणा करेंगे तो आपके पास आ जाएगा चार दो आठ चार, चार दो आठ चार क्या हो जाएगा, इनका जोड़ आ जाएगा। फिर कह रहा है कि यदि राहुल ने गलती से 28, 30 और 50 के स्थान पर 40, 86 और 24 को जोड़ दिया तो गलती को हटा दिया जाएगा और सही नंबर जो है उसे ऐड कर दिया जाएगा। तो हम क्या करेंगे, बयालीस चौरासी में से जो गलतियां हैं उसे हटा देंगे, 40 भी हटा देंगे, छियासी भी हटा देंगे, ठीक है ना, और 24 को भी हटा देंगे और जो सही नंबर है उसे जोड़ देंगे, 28 भी जोड़ देंगे, 30 भी जोड़ देंगे और 50 को भी जोड़ दिया जाएगा, ठीक है ना। तो ये आंसर आज, ये आपका आंसर नहीं आया, ये इनका जो गलतियां वो हटा दी और जो सही नंबर थे उसे हमने वापस से क्या करा, ऐड कर दिया। तो जो सही औसत, जो सही जोड़ आएगा वो कितना आएगा, इसको अगर आप सॉल्व करेंगे तो आपके पास आएगा चार दो चार दो आ जाएगा, ये आपका सही जोड़ आ जाएगा। इन सबको अगर आप सॉल्व करोगे तो आपके पास आ जाएगा चार दो चार दो, यानी कि जितनी संख्याएं गई हैं, तीन संख्याएं हटाई हैं, तीन संख्याएं वापस आई हैं, संख्याएं अभी भी कितनी होंगी, बयालीस ही होंगी। आपको क्या बताना है, इनका औसत बताना है, एवरेज, और एवरेज का फॉर्मूला होता है हमारे पास जोड़ अपॉन में संख्याएं। तो जोड़ कितना है हमारे पास, बयालीस बयालीस, और कितनी संख्याओं का, बयालीस संख्याओं का ये जोड़ है। तो कटिंग करेंगे तो ये आपके 101 पे कट जाएगा पूरा पूरा। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। तो देख लेते हैं क्या ये हमारा आंसर सही है। जी हाँ दोस्तों, आंसर बिल्कुल सही है और सिर्फ 55% लोगों ने ही इसका सही आंसर किया है। उम्मीद है आपको ये क्वेश्चन अच्छा लगा होगा, पसंद आया होगा, ठीक है ना, आपको समझ भी आया होगा। तो बढ़ते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं क्या है।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, कह रहा है कि एक दो तीन से लेके अट्ठानवे निन्यानवे और एक्स का औसत जो है वो सौ एक्स है, आपको बताना है कि एक्स का मान क्या होगा। तो आपको सबको पता है कि एवरेज का जो फॉर्मूला होता है वो होता है जोड़ अपॉन में संख्याएं। बहुत आसान क्वेश्चन है और सिर्फ आठ परसेंट लोगों ने इसका आंसर दिया है और ये वो क्वेश्चन है जो पेपर में बार बार पूछे जाते हैं, ठीक है ना। ये सभी वही क्वेश्चन है जो पेपर में बार बार पूछे जाते हैं और इस बार के पेपर में भी ये क्वेश्चन जरूर पूछे जाएंगे, ठीक है। तो देख लेते हैं, कह रहा है कि औसत कितना है, सौ एक्स है। तो हमने यहाँ पर क्या करा, सौ एक्स लिखा, जोड़ कितनी संख्याओं का, एक जमा दो जमा तीन जमा इस तरह से करते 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 अट्ठानवे प्लस निन्यानवे प्लस कहाँ एक्स तक, बटे में कितना, कितनी संख्या है ये, सौ संख्या है, क्योंकि निन्यानवे तक तो है ही है और एक्स होगी सौवीं संख्या, तो सौ इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ये हो जाएगा दस हजार एक्स हो जाएगा। और एक से लेकर निन्यानवे तक की संख्याओं का अगर मैं जोड़ करूं तो एन प्राकृतिक संख्याओं के जोड़ का फॉर्मूला क्या होता है, N N plus one divided by two होता है। तो निन्यानवे तक की संख्याओं का अगर मैं जोड़ करूंगा तो निन्यानवे गुणा में निन्यानवे प्लस एक कितना हुआ, सौ बटे में कितना दो, कटिंग करेंगे तो ये पचास पे कैंसिल हो जाएगा, नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव चार, ये आ जाएगा चार नौ पाँच जीरो, कितना आ जाएगा ये चार नौ पाँच जीरो आ जाएगा। यानी कि एक से लेकर निन्यानवे तक की संख्याओं का जो जोड़ होता है वो होता है चार नौ पाँच जीरो प्लस एक्स, ठीक है ना। तो एक्स इधर आके माइनस हो जाएगा तो दस हज़ार में से एक्स को माइनस करेंगे तो कितना आएगा, नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे एक्स आ जाएगा, इज इक्वल टू कितना, चार हज़ार नौ सौ पचास। और यहाँ से हम क्या करेंगे, एक्स की वैल्यू निकाल देंगे तो चार हज़ार नौ सौ पचास बटे नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे हम कटिंग कर देंगे। तो जब हम इसकी कटिंग करेंगे तो ये आपका निन्यानवे पे कैंसिल हो जाएगा, निन्यानवे कम निन्यानवे जीरो, निन्यानवे कम निन्यानवे, ठीक है ना। निन्यानवे इंटू में पाँच पचास करोगे तो ये आ जाएगा पचास बटे में एक सौ एक आ जाएगा। तो देख लेते हैं कौन से ऑप्शन में है ये, पचास बटे एक से एक ऑप्शन नंबर सी में है। तो देख लेते हैं क्या ये मेरा आंसर सही है। तो जी हाँ दोस्तों, आंसर बिल्कुल सही है और सिर्फ और सिर्फ आठ परसेंट लोगों ने इसका सही आंसर किया है। तो आप देख सकते हैं कि क्वेश्चन कितना इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना, और कितना आसान क्वेश्चन है, सिर्फ आपको फॉर्मूला और लगाने का तरीका पता होना चाहिए, ठीक है। उम्मीद आपको ये क्वेश्चन समझ आया होगा। और बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं क्या है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास कहता है कि तीन के प्रथम पांच गुणजों का माध्य, यानी कि तीन के प्रथम पांच मल्टीपल का आपको औसत निकालना है। तो तीन के पहले पांच मल्टीपल कौन से होते हैं, तीन, तीन दूनी छः, तीन तिया नौ, तीन चौके बारह, तीन पंजे पंद्रह। ये तीन के पहले पांच गुणज हैं, मल्टीपल हैं। और आपको पता है कि ऐसी सीरीज जिसका गैप यानी कि जिसका अंतर बराबर होता है, जैसे तीन और छः का अंतर तीन, छः और तीन नौ का अंतर तीन, नौ और बारह का अंतर तीन, बारह और पंद्रह का अंतर तीन, तो ऐसी सीरीज जिसका अंतर बराबर होता है उसका औसत मिडल नंबर होता है, यानी कि इसका जो औसत है वो कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा। एवरेज कितनी हो जाएगी, नौ हो जाएगी, ठीक है ना। देख लेते हैं क्या ये हमारा आंसर सही है। जी हाँ दोस्तों, आंसर ओ माफ़ कीजिएगा मैंने गलत क्लिक कर दिया है। इसका आंसर क्या हो जाएगा, नौ हो जाएगा, ठीक है ना। इसका आंसर सही क्या हो जाएगा, नौ इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इसका सही आंसर नौ हो जाएगा। उम्मीद है आपको ये क्वेश्चन समझ आया होगा, अच्छा लगा होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं क्या है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास कह रहे हैं कि तीस सदस्यों की औसत आयु तेरह वर्ष है, पहले अट्ठारह सदस्यों की औसत आयु पंद्रह है, तो शेष सदस्यों की औसत बतानी है। फिर से हम वही फॉर्मूला लगाएंगे। फॉर्मूला है आपके पास एवरेज इंटू में नंबर बराबर किसके होता है, जोड़ के बराबर होता है। कह रहा है कि कितने सदस्य, तीस सदस्य, इनका औसत कितना है तेरह, तो जोड़ कितना आ जाएगा तीन सौ नब्बे आ जाएगा। ऑब्वियस सी बात है, तेरह इंटू में तीस करेंगे तो तीन सौ नब्बे आ जाएगा, ठीक है ना। फिर कहता है कि तीस में से कितने सदस्य, तीस में से अट्ठारह सदस्य, मैंने यहाँ पर थोड़ा सा उल्टा लिख दिया इसे, यहाँ औसत की जगह औसत आना चाहिए था। औसत कितनी है तेरह, सदस्य कितने हैं तीस। फिर कह रहा है कि तीस में से कितने सदस्य, अट्ठारह सदस्य, अट्ठारह सदस्यों की जो औसत है वो कितनी है पंद्रह है, तो जोड़ कितना आ जाएगा, इनका जोड़ आ जाएगा, इनको मल्टीप्लाई करोगे तो दो सौ सत्तर आ जाएगा। अब अगर हम तीस में से ये अट्ठारह सदस्य माइनस कर दें तो कितना रह जाएगा, बचे हुए रह जाएंगे बारह मेंबर रह जाएंगे, और तीन सौ नब्बे में से दो सौ सत्तर को माइनस करेंगे तो कितना रह जाएगा, एक सौ बीस रह जाएगा। कितना रह जाएगा, एक सौ बीस, यानी कि बारह नंबर की जो वैल्यू है वो एक सौ बीस है। आपको इनकी औसत निकालनी है। औसत का फॉर्मूला होता है हमारे पास जोड़ अपॉन में संख्या, तो जोड़ कितना एक सौ बीस, संख्याएं कितनी बारह, कटिंग करेंगे तो कितना आ जाएगा दस आ जाएगा। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दस, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट हो जाएगा। तो जी हाँ दोस्तों, आंसर बिल्कुल सही है। तो सिर्फ चौंसठ परसेंट लोगों ने इसका सही आंसर किया और इतना आसान और इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं क्या है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और पेपर में बार बार पूछे जाने वाला क्वेश्चन है, ठीक है ना। तो इसको क्वेश्चन को आप वीडियो को पॉज करके अटेम्प्ट करेंगे खुद से और देख लेते हैं इसका सॉल्यूशन क्या है। कह रहा है कि सोलह लड़कों की औसत आयु चौदह वर्ष है, एक नए लड़के को शामिल किया जाता है तो औसत आयु पंद्रह वर्ष हो जाती है। तो आपको बताना है कि नए लड़के की औसत आयु क्या है, नए लड़के की। ये बिल्कुल वही क्वेश्चन जो अभी हमने पीछे किया था जिसमें टीचर वाला था, इसका भी मैं आपको शॉर्टकट बताऊंगा, ठीक है ना। इसका सीधा शॉर्टकट बताऊंगा कैसे इसको सॉल्व करना है आपने। तो आपको नए लड़के की आयु बतानी यानी कि बॉय की एज बतानी है, तो उसके आने से औसत पंद्रह हो गई है, पहले कितनी थी चौदह थी, पहले औसत चौदह थी, अब कितनी हो गई है पंद्रह हो गई है औसत, यानी कि औसत बढ़ गई है। कितने से बढ़ी है औसत, पहले चौदह थी अब पंद्रह हो गई है औसत, तो कितने से बढ़ी है औसत, एक से औसत बढ़ गई है, ठीक है ना। तो जो नया बच्चा आएगा वो कम से कम चौदह तो लेके ही आएगा, वो कम से कम उसकी जो औसत होगी या उसकी एज होगी वो कम से कम चौदह तो होगी होगी, लेकिन उसके आने से औसत बढ़ गई तो हम प्लस कर देंगे। कितनी बड़ी है औसत, एक बड़ी है। कितने बच्चों पे, सोलह लड़के पहले थे, एक आने से सतारह लड़के हो गए, तो एक गुणा में कितना सतारह कर दूंगा तो कितना आ जाएगा चौदह प्लस सतारह, चौदह प्लस सतारह कितना होता है इकतीस होता है। ऑप्शन नंबर बी से करेक्ट हो जाएगा। देख लेते हैं क्या हमारा आंसर सही है। जी हाँ दोस्तों, आंसर बिल्कुल सही है और सिर्फ पैंसठ परसेंट लोगों ने ही इसका सही आंसर किया है। तो सीधा शॉर्टकट आपको करना है, जो लड़के की एज थी वो चौदह तो रही होगी, प्लस उसके आने से औसत एक बढ़ गई और कितने बंदों पे, सतारह बंदों पे, क्योंकि सोलह लड़के तो पहले ही थे, उसके आने से सतारह लड़के हो गए, तो चौदह प्लस सतारह कितना हो गया इकतीस, तो उसकी जो कितना लेके उसकी एज है वो कितनी होगी इकतीस होगी। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये थे हमारे पास औसत के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। उम्मीद है आपको ये सभी के सभी क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट अच्छे लगे होंगे और ये वही क्वेश्चन है जो एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं, ठीक है ना। इसी तरह से हम आपके लिए और भी चैप्टर से क्वेश्चन लाते रहेंगे। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना है, शेयर करना है और जो व्यूवर्स नए हैं उनसे रिक्वेस्ट है वो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन पे प्रेस कर दीजिए ताकि आपको हमारे चैनल की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। अभी के लिए इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। Thank you, thank you very much.